दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपकी भी पोस्ट ऑफिस में PLI Policy और PLI Policy में आप जो प्रीमियम जमा करते हो तो उस जमा प्रीमियम का जो है Receipt Number आप किस तरह से चेक कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देख के आप भी अपनी जो है PLI Policy में Deposit Premium का जो है Receipt Number जो है चेक। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है कि आप जो भी ब्राउजर यूज कर रहे हो, चाहे आपके पास फोन हो या फिर लैपटॉप हो, उसके सर्च बॉक्स को ओपन करना है। सर्च बॉक्स में आपको जो है पीएलआई लिख के और जो है सर्च कर लेना है। जैसे आप पीएलआई लिख के सर्च करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। पेज को थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और सेकंड में आप देख सकते हो कस्टमर लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आपको कस्टमर लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही कस्टमर लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें कस्टमर आईडी और जो है पासवर्ड, यानी आपके पास पीएलआई की कस्टमर आईडी और पासवर्ड होना चाहिए, तभी आप ये जो है प्रोसेस कर सकते हो। अगर मान लो आप इसकी कस्टमर आईडी जनरेट करना चाहते हो, न्यू यूजर हो, तो जो सबसे पहला जहां पर मैंने राउंड सर्किल किया है, सबसे पहला जनरेट कस्टमर आईडी, इसके ऊपर आपको क्लिक करके और जो है कर सकते हो। मान लो कि आप इसका पासवर्ड भूल गए हो तो जो सेकंड जहां पर मैंने राउंड सर्किल किया है फॉरगेट पासवर्ड का, इसके द्वारा पासवर्ड को रीसेट कर सकते हो। या मान लो आप इसकी कस्टमर आईडी जो जनरेट भूल गए हो तो दो थर्ड का ऑप्शन है जहां पर मैंने राउंड सर्किल किया, इसके ऊपर क्लिक करके और जो है प्रोसेस कर सकते हो। अभी दोस्तों आपको क्या करना है कि सब कुछ याद है, इंटर कर देना, कैप्चा डाल देना, लॉगिन हो जाना है। जैसे आप इसमें लॉगिन हो जाओगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें आप देख सकते हो ऊपर की तरफ कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आप इन ऑप्शनों पर क्लिक करके भी अगर पीएलआई के रिगार्डिंग किसी प्रकार का कोई काम है तो वो वो भी कर सकते हो। अभी हमारे को जो है Deposit Premium का Receipt Number देखने के लिए इसमें एक ऑप्शन दिया हुआ है टूल एंड यूटिलिटी यूटिलिटीज का। तो जो टूल्स एंड यूटिलिटीज का जो ऑप्शन दिया हुआ है इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे ही हम इसके ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही फिर कई सारे ऑप्शन जो है खुल के शो हो जाएंगे। तो जैसे ही मैं टूल्स एंड यूटिलिटीज के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही फिर जो है कई सारे इस तरह के ऑप्शन जो है खुल के शो हो गए। तो यहाँ पर भी जो है ये ऑप्शनों में भी आपको किसी ऑप्शन के रिगार्डिंग कोई काम है तो उसके ऊपर क्लिक करके और आप जो है चेकआउट कर सकते हो। अपना जो भी आपको चेक करना है या कुछ जानना है तो अभी वो जान सकते हो। इसके बाद में दोस्तों हमारे को जो है Receipt Number के लिए इसमें ऑप्शन दिया हुआ है पेमेंट हिस्ट्री का, तो हमारे को जो है पेमेंट हिस्ट्री के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके और जो है Receipt Number जो है हम इजीली इसका चेकआउट कर सकते हो। तो पेमेंट हिस्ट्री के ऑप्शन के ऊपर इसमें जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करते इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें <clears throat> आप देख सकते हो कि पॉलिसी नंबर सेलेक्ट, यानी आपको इस सेलेक्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके और जो आपका जो पॉलिसी का नंबर है, जैसे आप सेलेक्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे इस तरह से आपका पॉलिसी का जो नंबर है वो हो जाएगा। और जहां पर मैंने आगे राउंड सर्किल किया है गेट पेमेंट हिस्ट्री, तो पेमेंट हिस्ट्री के ऑप्शन के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपकी इस तरह की पेमेंट हिस्ट्री जो है शो हो जाएगी। अभी देखो इसमें भी कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। सबसे पहला नंबर दिया हुआ है इसमें ऑर्डर नंबर और सेकंड दिया हुआ है Receipt Number. तो सेकंड का Receipt Number जो है यहाँ पर आप जो Deposit Premium है उसका Receipt Number यहाँ से जो है चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको Receipt Number जो है चेक करना हो तो। इसके बाद में इसमें transaction type, transaction date, premium due date, premium due to, amount paid, mode of payment, status ID और स्टेटस, यानी यहाँ पर जो है आप आपकी पीएलआई का पेमेंट जो है सक्सेस हुआ या फिर नहीं हुआ तो वो भी आप देख सकते हो स्टेटस में जाके कि सक्सेस है कि पेंडिंग है कि फेल है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है इजीली यहाँ पर इस तरह का स्टेटमेंट निकाल के स्टेटमेंट भी चेक कर, कर सकते हो PLI Policy का। इसके बाद में Receipt Number भी चेक कर सकते हो और आपने जो पेमेंट इसमें जमा किया है वो पेंडिंग है कि फेल है कि सक्सेस है वो भी आप जो है यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। फिर भी दोस्तों पीएलआई के रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की कोई भी क्यूरी हो, समझ में नहीं आ रहा हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मेरे से जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूंगा। धन्यवाद।